Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, आज का जो हमारा वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर ये रीडिंग करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके अंदर वो कौन सी खूबियां हैं जिनसे लोग प्रभावित होते हैं या जिनसे लोग Aakarshit होते हैं, आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। तो देखते हैं हम जो भी व्यूअर्स हमारी इस रीडिंग को देख रहे हैं उनके अंदर वो क्या खूबियां हैं जिनकी वजह से लोग उनसे प्रभावित होते हैं, लोग उनकी प्रति उनकी ओर Aakarshit होते हैं। ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। तो वो कौन सी खूबियां हैं आपके अंदर जिनकी वजह से लोग आपसे बहुत प्रभावित हो जाते हैं, आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। Bottom of the deck the sun का कार्ड है। तो यहाँ पर जो कार्ड है वो queen of wands, knight of wands, eight of swords, four of swords, knight of cups, three of pentacles, page of pentacles, the moon, justice, ten of wands, page of wands. तो सबसे पहले हम बात करते हैं राशियों की। तो यहाँ पर जो है वॉन्ड्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा है, means fire energy, Aries, Leo and Sagittarius. मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि, तुला राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, ये जो है बहुत स्ट्रॉन्ग साइन दिखाई दे रहे हैं। साथ साथ अगर हम आपके बर्थ मंथ की बात करें तो अप्रैल आपका बर्थ मंथ हो सकता है, अगस्त आपका बर्थ मंथ हो सकता है, अक्टूबर आपका बर्थ मंथ हो सकता है, नवंबर हो सकता है और मार्च हो सकता है, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है।
और यहाँ पर जो आपकी एनर्जी है सन की तरह, आप सन की तरह शाइन करते हैं। हो सकता है आपके अंदर जो है आपका जो सूर्य जो हो, आपकी कुंडली में सूर्य हो सकता है बहुत स्ट्रॉन्ग साइन हो, स्ट्रॉन्ग उसका प्लेसमेंट हो, बहुत स्ट्रॉन्ग जगह पर सूर्य जो है बैठा हो सकता है आपकी कुंडली में। और आपका मूलांक जो है मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो किसी भी मंथ की वन, टेन, नाइनटीन या ट्वेंटी एट को हो सकता है। साथ साथ आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी है, आपके अंदर जो है आप लोगों को लीड करना जानते हो, आप लोगों को कंट्रोल करना जानते हो, आप एक लीडर के रूप में बहुत अच्छे से उभर सकते हो। आपका जो नेचर है लीड करने का है, इनिशिएट करने का आपका नेचर है। साथ साथ हो सकता है आप जहाँ भी जॉब कर रहे हो, आप मैनेजर की पोस्ट पर हो, आप सीईओ की पोस्ट पर हो, आप चेयरपर्सन की पोस्ट पर हो। कुछ लोग यहाँ पर मुझे लीडर्स भी दिखाई दे रहे हैं, पॉलिटिक्स पार्टी में भी दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है अगर पॉलिटिक्स में हो तो आपको एक बड़ा पद जो है मिला हो सकता है। अगर आप जॉब में हैं, टीचिंग जॉब में है, तो आप वाइस प्रिंसिपल हो सकते हैं, प्रिंसिपल हो, हो सकते हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हो सकते हैं अगर आप कॉलेज में लेक्चरार हैं तो, प्रोफेसर हैं तो। तो ये आपकी पोस्ट हो सकती है। साथ साथ यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है कि लोग आपसे क्यों प्रभावित होते हैं। लोग आपसे इसलिए प्रभावित होते हैं कि आप बहुत जहाँ भी जाते हैं आप बहुत एंजॉय करते हैं, जल्दी मिक्सअप हो जाते हैं। फनी मीन्स हर जगह एडजस्ट हो जाना, हर जगह मिक्स हो जाना, मिक्सअप हो जाना। ये जो आपका नेचर है, ये जो है लोगों को आपकी तरफ प्रभावित करता है, आपसे बहुत प्रभावित करता है, साथ साथ आपकी तरफ अट्रैक्ट करता है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप जो है एक जगह पर जो है आपका जो नेचर है वो इस तरह का है कि एक चीज़ पर आप बहुत लंबे समय तक फोकस नहीं कर सकते, आप एक चीज़ से बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं, चाहे वो जॉब हो, चाहे वो आपका पैशन हो, चाहे वो आपका ड्रेसिंग सेंस हो, चाहे वो आपका लिविंग लाइफ स्टाइल हो, उससे आप बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं। तो आप अपनी लाइफ में चेंजेस करते रहते हैं। मीन्स ये भी कह सकते हैं कि आपकी लाइफ में क्रिएटिव क्रिएटिविटी बहुत है। आप हमेशा जो है एक जगह चुप होकर नहीं बैठ सकते, आप एक्टिव रहते हैं किसी ना किसी चीज़ में।
आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, जो आपके अंदर जो क्रिएटिविटी है, वो लोगों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करती है। एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो कि बता रहा आप एक जगह बंद कर नहीं रह सकते, आपको कोई बांध नहीं सकता, आप जो है एक जगह बंधे हुए होकर नहीं रह सकते। साथ साथ फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो कि बता रहा है आप अपने फैमिली मेम्बर्स के बारे में बहुत सोचते हैं, आप अपने लव, लव्ड वंस के बारे में बहुत सोचते हैं, आप अपने फ्रेंड्स के बारे में बहुत सोचते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, ये जो आपके अंदर एटीट्यूड है, जो, जो ये आपके अंदर एट्रीब्यूट्स हैं, जो ये आपके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ट्रेट्स हैं, इनसे लोग जो है बहुत अट्रैक्ट होते हैं, बहुत प्रभावित होते हैं। नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, आप बहुत इमोशनल, इमोशंस हैं आपके अंदर सबके लिए। ऐसा नहीं कि फ्रेंड्स के लिए होंगे, फैमिली मेंबर, सबके लिए एक अलग-अलग आपके दिल में एक इमोशन से एक जगह है। इसकी वजह से भी लोग आपसे बहुत अट्रैक्ट होते हैं। थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, आप टीम वर्क में काम करना पसंद करते हैं। आप जहाँ पर, पर भी काम करते हैं, चाहे वो फैमिली में हो चाहे फ्रेंड्स में, सबको साथ लेकर काम करना, इस तरह का जो एटीट्यूड है ये लोगों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करता है। लोग आपसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। आपके अंदर पूरी काबिलियत है, बस आपको थोड़ा सा गाइडलाइंस की ज़रूरत है। अगर आप किसी चीज़ में बस थोड़ा सा कुछ बताने की ज़रूरत है, आप बहुत जल्दी चीज़ों को कैच अप करते हो, पकड़ते हो, कैच करते हो। कोई चीज़ अगर आप सीख रहे हो तो बस थोड़ा सा हिंट मिलने की देर है, आप बहुत जल्दी चीज़ों को सीखते हो। यहाँ पर द मून का कार्ड है, तो ये बता रहा है हो सकता है आप बहुत इंट्यूटिव हो, आपका इंट्यूशन पावर, आपकी साइकी एबिलिटी बहुत स्ट्रांग हो, आप परिस्थिति को, आप चीज़ों को पहले से भांप लेते हो। जस्टिस का कार्ड है जो कि ये बता रहा है कि आप जो है जस्टिस, अगर कहीं अन्याय हो रहा, हो रहा है तो आप तुरंत उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हो, चाहे उसमें आपका हित हो या ना हो, या आप अपने स्वार्थ के चलते किसी चीज़ के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते हो। आप लोगों के हितों के लिए, आप लोगों की भलाई के लिए, आप लोगों को इंसाफ दिलाने के लिए जो है वो आवाज़ उठाते हो। टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, हो सकता है कि आपके अंदर इस तरह का आपका नेचर हो कि आप जो है मना नहीं कर पाते किसी को भी, उसके कारण हो सकता है कि ये एक आपका एक छोटा सा माइनस पॉइंट हो सकता है। हो सकता है आपके कंधों पर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी हो, हो सकता है आप मना नहीं कर पाते हो आप किसी को भी। तो ये जो एटीट्यूड है ना, इसकी वजह से हो सकता है आपको थोड़ा सा आपको अपने शोल्डर पर बर्डन लगता है, बट ये चीज़ जो है आपकी, आप किसी को मना नहीं करते हो, तुरंत हाँ कर देते हो किसी भी काम के लिए। तो ये जो चीज़ें हैं ये भी लोगों को आपकी तरफ बहुत अट्रैक्ट करती हैं और लोग आपसे बहुत जल्दी प्रभावित होते हैं। पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि ये बता रहा है कि आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, काम करी करने का जो एक तरीका होता है वो बहुत बढ़िया है, जिसके कारण जो है लोग आपको आपसे जो है वो प्रभावित हो जाते हैं बहुत जल्दी, बहुत जल्दी इम्प्रेस हो जाते हैं, बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं। और भी हम कार्ड्स लेंगे, और भी हम कार्ड्स लेंगे और देखेंगे कि लोग वो कौन सी वजह है, मेजर कारण है जिसके कारण लोग आपसे प्रभावित होते हैं। Wheel of fortune, magician, fool, the empress. तो यहाँ पर जो बॉटम ऑफ द डेक आया है वो आया है जस्टिस। यहाँ पर भी जस्टिस का कार्ड है। तो यहाँ तो आपके अंदर ये खूबी एक ये भी है कि आप जो हैं जस्टिस का कार्ड आया है जो कि ये बता रहा है bottom of the deck justice है, जो कि ये बताता है कि आप जो हैं जस्टिस चाहते हैं। अगर किसी चीज़, कोई चीज़ें, ऐसी रिश्ते, ऐसी सिचुएशन, ऐसे लोग जो आपको नहीं समझ में आते हैं, जो आपको बहुत एक टॉक्सिक लगते हैं, कोई भी स्थिति जो आपको लगती है कि आपके लिए बैलेंस्ड नहीं है, उन चीज़ों को आप एंडिंग कर देते हो। साथ साथ द एम्प्रेस का कार्ड है, आपकी लाइफ में यही वजह है कि एबंडेंस है। ये जो क्वालिटीज़ आपकी जो बताई हैं यहाँ पर कार्ड्स के थ्रू, वो ये बताती है कि इसी कारण से आपकी लाइफ में बहुत एबंडेंस है, प्रोस्पेरिटी है, बहुत ही हो सकता है आपका वीनस बहुत स्ट्रांग यहाँ पर दिखाई दे रहा है, शुक्र ग्रह। द फूल का कार्ड है। आप जो है किसी भी काम को जो है एक लीप ऑफ फेथ लेकर, एक विश्वास करके आप किसी भी काम को स्टार्ट करते हो। और जब भी आप कोई काम जो है स्टार्ट करते हो उसमें आपके अंदर डाउट नहीं रहता है। द मैजिशियन का कार्ड है, आप बहुत क्रिएटिव हो सकते हो, आपका जो विल पावर है बहुत स्ट्रांग है और कम्युनिकेशन स्किल तो और भी बढ़िया है जो कि लोगों को प्रभावित करता है। आप अपने बात करने के तरीके से, आप अपने बोलने के तरीके से लोगों को बहुत जल्दी अट्रैक्ट करते हो। द व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड है और यहाँ पर आपने हो सकता है कि आपने बहुत अप्स एंड डाउन्स भी देखे हो, ऐसा नहीं है कि सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा है। हो सकता है आपका जो है आपने बहुत ज़्यादा जो है अप्स एंड डाउन्स देखे हों और इस कारण से आपने इतना सब कुछ होते हुए, आपकी लाइफ में स्ट्रगल्स होते हुए भी, संघर्ष होते हुए भी आप अपनी लाइफ में एक मेजर चेंजेस लेकर आए हैं। तो इस वजह से भी जो है लोग जो है आपसे प्रभावित होते हैं और अट्रैक्ट होते हैं। तो ये जो थे वो ट्रेड्स थे आपके। और ये ज़रूरी नहीं है कि ये रीडिंग जो है वो सभी से मैच करे, कुछ कुछ रीडिंग किसी से मैच कर सकती है और ये timeless reading है, जब कभी भी कोई इसको देखेगा ये किसी ना किसी से ज़रूर मैच करेगी। तो यहाँ पर बस आपके लिए गाइडेंस यही है कि आप जो हैं ज़्यादा मीन्स आप दूसरों को थोड़ा सा जो है एजर्टिव बनिए, मीन्स हमेशा हाँ कहना, हमेशा अच्छे बने रहना, जिसके कारण हो सकता है आपके, आपको बहुत कभी-कभी बर्डन भी फील होने लगता है। हो सकता है आप बहुत ज़्यादा किसी को आप निराश नहीं करना चाहते, आप किसी को हताश नहीं करना चाहते, आप नहीं चाहते कि आपको किसी को मना करना पड़े। इसके वजह से हो सकता है आप लोगों के काम, लोगों की जिम्मेदारियां अपने ऊपर ले लेते हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ से आपको बचना चाहिए। और आप जो हैं बहुत ज़्यादा सबके बारे में सोचते हैं, बहुत ज़्यादा। तो ज़रूरी नहीं है कि हम सभी के का अच्छा कर सकें। कभी-कभी हमें ज़रूरी नहीं है कि हम सभी को खुश कर सकें, किसी-किसी को हमें निराश भी करना पड़ता है। तो यहाँ पर आपकी जो एक माइनस सा पॉइंट दिख रहा है वो ये है कि आप लोगों को ना नहीं कर पाते। तो यहाँ पर कभी-कभी जब आपको लगे तो आप ना भी कहना सीखें। ये जो है आपके लिए गाइडेंस है। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।